Welcome to all of you. मेरा नाम है देव्यांश और आप देखना शुरू कर चुके हैं the learning land को। मैं यहाँ पर देश दुनिया की खबरों को एक आसान भाषा में आप तक पहुँचाता हूँ, तो इसी तरीके की न्यूज़ देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। आज के वीडियो में हम ये जानेंगे कि चाइना में जो ब्लड की शॉर्टेज है वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ चुकी है, तो क्या है इसके पीछे की असली वजह, इस पर एक डीप अंडरस्टैंडिंग समझेंगे। तो अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो यहाँ पर ब्लूमबर्ग का आर्टिकल है, China province want to blood shortage as a COVID infection surge. तो यहाँ पर ये जो न्यूज़ है, यहाँ पर साफ देखने को मिल रहा है कि ये चाइना के पास अब जो ब्लड है मात्र तीन दिनों का बचा हुआ है इनके ब्लड बैंक्स के पास में। तो अब चाइना में हमको इसकी वजह से बहुत ज़्यादा मात्रा में डेथ्स भी देखने को मिल सकती हैं। चाइना के जो ब्लड डोनर्स हैं वो आगे नहीं आ रहे हैं ब्लड देने के लिए। देखिए ऑब्वियसली ये चीज़ें काफ़ी ही चिंताजनक हैं, बट भारत सरकार ने ओपनली इसे कहना भी शुरू कर दिया। भारत सरकार इस पर यह कह रही है कि डब्ल्यू एच ओ ने चाइना की जो वैक्सीन है उसको अप्रूवल पहले ही दे दिया, बट इंडिया की जो वैक्सीन है इसको अप्रूवल देने में इन्होंने कई महीने लिए, कई ट्रायल लिए, इन चीज़ों को करने के बाद भारत को अप्रूवल दिया गया। इससे हमको पता चलता है कि चाइना का डब्ल्यू एच ओ पर कितना इन्फ्लुएंस है और डब्ल्यू एच ओ ने किस तरीके से चाइना को एक कमज़ोर वैक्सीन को अप्रूव कर दिया। इसके अलावा कई अफ्रीकन कंट्रीज़, कई पाकिस्तान कंट्रीज़ में भी हमको चाइना की वैक्सीन देखने को मिली है कि वहाँ पर भेजी गई थी। मेरा आपसे क्वेश्चन ये है कि आप मुझे ये बताइए कमेंट सेक्शन में कि चाइना की वैक्सीन का नेम क्या है। कमेंट सेक्शन में अपना आंसर ज़रूर करिएगा। और ये बात बोली किसने, मैं आपको बताता हूँ। ये बात हमारे देश की फाइनेंस मिनिस्टर निर्मला सीतारमन जी ने बोली है कि आ, कि जैसा कि आप यहाँ देख पाओगे कि कई देश हैं इंक्लूडिंग चाइना जिनको डब्ल्यू एच ओ ने अप्रूवल बहुत जल्दी दे दिया, बल्कि इंडिया को काफ़ी समय बाद इसके लिए अप्रूवल मिला। इन्होंने ये ऐड किया है कि हम चाइना के लिए ऐसी बात नहीं कर रहे हैं कि देखो वहाँ पर पैंडमिक आ गया, वहाँ पर लोग मर रहे हैं। Of course we are very much concern about the China, मगर क्वेश्चन ये रेज होता है कि डब्ल्यू एच ओ ने चाइना की वैक्सीन को इतनी जल्दी अप्रूवल दे कैसे दिया। जैसा कि आप यहाँ पर देख भी पाओगे कि निर्मला सीतारमन जी का यहाँ पर एक ट्वीट है जहाँ पर ये साफ मेंशन करते हैं, और पहली बार ऐसा हुआ है कि भारत सरकार के किसी मिनिस्टर ने ओपनली ऐसी बात को बोला है। आप यहाँ पर अच्छे से देख सकते हो। और ये बात मुझे कहीं ना कहीं बहुत अच्छी लगी, ना सिर्फ इन्होंने यहाँ पर बड़े हमारे मिनिस्टर्स ने बोला बल्कि अपने ऑफिशियल हैंडल पर भी इसको मेंशन किया। तो ट्विटर में हमको देख पाएंगे हम कि यहाँ पर उन्होंने वर्ल्ड बाय वर्ल्ड चाइना का नेम भी यहाँ पर मेंशन किया है। ये बहुत ही बड़ी इन्फॉर्मेशन है हमारे लिए। देखिए मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि चाइना के साथ आज के समय जो हो रहा है उसको देखकर मैं खुश हूँ, नो। आप ये आप सोच कर देखो, फ्यूचर में अगर पेंडेमिक आता है, अगर उस वक्त हम डब्ल्यू एच ओ पर बिलीव नहीं बिलीव कैसे कर पाएंगे? डब्ल्यू एच ओ जब इस तरीके से अप्रूवल देता रहेगा चाइना को तो हम कैसे बिलीव उस पर बना पाएंगे? तो कहीं ना कहीं इस पर एक इंक्वायरी होनी चाहिए, डब्ल्यू एच ओ ने इतनी जल्दी चाइना की वैक्सीन को कैसे अप्रूवल दे दिया, बाकी वैक्सीन को इतनी देर क्यों लग गई। मगर I know आपके मन में ये डाउट आ रहा होगा, why COVID patient need blood, ये ब्लड की शॉर्टेज का इशू कहाँ से आने लगा। देखिए यूजली तो नहीं होता है, बट कुछ रेयर केसेस होते हैं जहाँ पर ब्लड लगता है, यूज़ होता है। ज़्यादा मैं इसके बारे में नहीं बता पाऊँगा। और मैं यहाँ पर आपको एक मेन इशू देखो बताता हूँ, ये जो ब्लड शॉर्टेज है इसका इशू हमें केवल चाइना में देखने को नहीं मिला था जब पेंडेमिक आया था, इसका इशू हमें पूरे वर्ल्ड वाइड देखने को मिला था। कोविड के जब डेल्टा एंड ओमिक्रॉन वेरिएंट आए थे तो उस वक्त American red cross society society ने ये बोला था कि यूएसए में जो भी ब्लड शॉर्टेज है वो बहुत ज़्यादा मात्रा में हो रही है, क्योंकि ओमिक्रॉन की वजह से ब्लड डोनर्स वो सामने नहीं आ रहे हैं। अमेरिकन रेड क्रॉस सोसाइटी ने ये बात बोली थी, जैसा कि आप यहाँ देख पाओगे। American Red Cross is facing a national blood crisis, its worst blood shortage over a decade. और इसका देखिए मेन रीज़न यही है कि यूजुअली जो लोग सामने आते हैं ना वो ब्लड डोनर्स कर ब्लड डोनेट करने के लिए आते हैं, लेकिन कहीं ना कहीं ऐसी स्थिति में जब इतना स्कार्सी माहौल था तो वहाँ पर कोविड उनको हो जाएगा, कहीं कोविड ना फैल जाए, इन्फेक्शन ना हो जाए उन्हें। तो आप खुद सोच कर देखो कि एक पेंडेमिक में जब डे बाय डे नए नए वेरिएंट आ रहे हैं तो आपका ब्लड निकाला जाएगा, इन सबको देखकर कई लोग कंफर्टेबल नहीं होते हैं। तो इसलिए यूएसए में ब्लड डोनर्स की संख्या टेन परसेंट तक गिर गई थी। और मैं ये डेटा आपको जनवरी की बात कर रहा हूँ, आने वाले कुछ महीनों में ब्लड की शॉर्टेज लगातार बढ़ती चली गई थी। और ऐसा नहीं है कि ये सिर्फ यूएसए में देखने को मिला है, सेम केसेस हमको रशिया, यूरोप, जापान तक में देखने को मिले हैं, मगर चाइना में हम देख रहे हैं कि ब्लड की शॉर्टेज बिल्कुल पीक पर आ गई है। रीज़न ये है कि चाइना की ज़ीरो कोविड पॉलिसी। मान लीजिए जैसे कोई पर्सन है, उसे ब्लड डोनेट करने जाना है, चाइना में सबसे पहले उसका कोविड टेस्ट कराया जाएगा। अगर वो कोविड पॉजिटिव निकल आता है तो सरकार उस पर इतने रिस्ट्रिक्शन लगा देगी, उसको घर में पैक कर देगी। तो आप सोच सकते हो कि कितनी ख़राब स्थिति है यहाँ की। उसके अलावा एक रीज़न ये भी हो सकता है कि चाइना में इस वक्त काफ़ी ज़्यादा सर्दी पड़ रही है, तो मोस्ट ऑफ द पीपल अपने घरों से बाहर नहीं निकल रहे हैं, जिससे सही रिपोर्ट सामने नहीं आ पा। और फिर इसका फाइनल रीज़न ये आ सकता है कि चाइना के खून में कहीं ना कहीं कमी है। देखिए मैं आपको समझाता हूँ, आप मुझे बताओ दुनिया का यूनिवर्सल ब्लड ग्रुप कौन सा है, तो आप कहोगे ओ। मगर अमेरिकन रेड क्रॉस या फिर डब्ल्यू एच ओ के वेबसाइट में आप जाकर देखोगे तो वहाँ पर आपको मिलेगा कि type O negative is a universal blood group. अगर आप किसी व्यक्ति का ब्लड ग्रुप ओ निगेटिव है तो वो बाकी ब्लड ग्रुप्स को ब्लड दे सकता है। और यहाँ पर यह लिखा है कि अमेरिकन रेड क्रॉस सोसाइटी जो कि हमेशा कोशिश करती है कि मैक्सिमम ब्लड ग्रुप जो इनके पास है वो ओ निगेटिव का हो। यहाँ पर आप देख भी पाओगे कि यहाँ पर जब भी खून की कमी पड़ती है तो ओ निगेटिव की सप्लाई सबसे पहले ख़त्म होती है। एज वी नो, क्योंकि एक यूनिवर्सल ब्लड ग्रुप है, इस वजह से ऐसा होता है। वैसे ओ पॉजिटिव की अगर हम बात करते हैं तो ये भी काफ़ी हद तक फ़ायदेमंद है कि ओ पॉजिटिव वाला जो पर्सन है वो किनको किनको ब्लड दे सकता है। ये A positive, B positive, A B positive और ओ पॉजिटिव को ब्लड दे सकता है। आप कहोगे इसमें तो कहीं ना कहीं we need a O negative blood group. मगर आपको ये जानकर हैरानी होगी कि चाइना उन गिने चुने कंट्रीज़ में आता है जहां पर इनकी पॉपुलेशन में ओ निगेटिव वाले लोग बहुत ही कम देखने को मिलेंगे। इंडिया में अगर आप देखो तो हमारी पॉपुलेशन का थ्री से सेवन परसेंट पॉपुलेशन का ब्लड ग्रुप ओ निगेटिव निकल कर के आता है, जबकि चाइना में ये परसेंट मात्र 0.3 परसेंट है। मतलब आप ये मान के चलो कि भारत में 10 से 20 गुना ज़्यादा लोग ऐसे हैं जिनका ब्लड ग्रुप ओ निगेटिव है। तो आप में से बहुत से लोगों को ये लगेगा कि हमारे पास इसका बहुत बड़ा एक एडवांटेज है। और ऐसा नहीं है कि ओ निगेटिव ब्लड ग्रुप जो है वो मात्र इंडिया में ही आपको सबसे ज़्यादा मिलेगा, और भी कंट्रीज़ हैं, बट चाइना में आप कह लीजिए तो यहाँ पर ब्लड ग्रुप जो है ये ऐसा डेवलप ही नहीं हुआ है। और वैसे भी यूनिवर्सल ब्लड ग्रुप हमारे यहाँ वैसे बहुत ही कम देखने को मिलता है। फिर इनके यहाँ देखिए चाइना में कोविड फैल गया, हॉस्पिटल्स में जाने से लोगों को डर लगने लगा। चाइना के लिए प्रॉब्लम ये है कि अगर एक बार प्रॉपर ब्लड की शॉर्टेज यहाँ बन गई ना, तो उसके बाद ही कोविड के अलावा जो और भी बीमारियाँ हैं तो उनके लिए जहाँ पर ब्लड चाहिए होता है वहाँ पर ये पेशेंट्स को अरेंज करके ब्लड दे ही नहीं पाएंगे। तो हमें बहुत सारी डेथ्स का रेशियो और ज़्यादा दिखता दिखाई देगा। इस वजह से आप इमेजिन कर सकते हो कि चाइना के हेल्थ केयर सेक्टर पर इतना प्रेशर आ रहा है कि वहाँ पर डॉक्टर्स की इतनी कमी हो गई है, पेशेंट लगातार बढ़ते जा रहे हैं, ये चीज़ें सामने आ रही हैं। और फाइनली मैं आपको बता देता हूँ कि चाइना इसके लिए कर क्या रहा है। चाइना ने यहाँ पर कॉल सेंटर्स से इंटरनेट हॉस्पिटल चलाना शुरू कर दिया है। आप देखो तो चाइना का ये इंटरनेट हॉस्पिटल्स है, जैसा कि आप यहाँ देख भी पाओगे। इन इंटरनेट हॉस्पिटल्स में बेसिकली इन्होंने कॉल सेंटर्स के मेडिकल प्रोफेशनल्स को यहाँ पर बैठा दिया है। ये लोग डायरेक्टली लोगों से जूम या स्काइप के ज़रिए या फिर इनके यहाँ जो भी सॉफ्टवेयर ये यूज़ करते हैं उससे बात करते हैं, और जो भी medicine doctor one to one interaction में देते हैं उन मेडिसिन्स को, उन सीरियस मेडिसिन्स को ये उस कॉलिंग पे या उस सेशन में बताते हैं। उसके बारे में इनको बता दिया जाता है कि आपको ये मेडिसिन लेनी है, मेडिसिन लो या और ये मेडिसिन अपने ब्लड में स्टार्ट डालना स्टार्ट कर दो। हमको सुनने में ऐसा लग रहा है कि ओ how China is so modern, लेकिन मैं आपको बता दूं ये कहीं ना कहीं बहुत ही मूर्खतापूर्ण एक कदम है। इससे आपको देखने को मिलेगा कि बहुत सारी डेथ सामने आ जाएंगी, क्योंकि जो प्रोफेशनल पर्सन जा कर के मेडिसिन देता है, आप खुद करोगे उस मेडिसिन का यूज़ तो आप उतने परफेक्टली नहीं कर पाओगे। तो आज के समय में चाइना में जो भी हो रहा है वो दुनिया भर के लिए एक लेसन है कि हमको अपने देश में देखिए इंटरनेट हॉस्पिटल्स नहीं खुलवाने हैं। हम यही चाहेंगे कि पेंडेमिक कंट्रोल रहे। इसलिए एक बहुत अच्छी न्यूज़ सामने आई है कि China, Japan, Hong Kong, Thailand इन कंट्रीज़ से जो भी यात्री भारत में आएंगे इनकी कोविड की निगेटिव टेस्ट इनको शो करना होगा, तभी इनकी एंट्री भारत में होगी। तो ये था आज का न्यूज़ एनालिसिस, जहाँ पर आपको होपफुली बहुत कुछ जानने को मिला होगा। तो इसी तरीके से इन्फॉर्मेटिव वीडियो को पाने के लिए, देखते रहने के लिए चैनल को लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए और अपने दोस्तों के साथ इसको ज़रूर बांटिए। Thank you.